आगे बढ़ते हैं और अब मैं आपको बताता हूँ इनकैप्सुलेशन क्या होती है। इनकैप्सुलेशन क्या होगी कि मैं कहता हूँ पहले तो हम ये चीज़ हटाते हैं कि हम जो कर रहे थे अभी फनकारियाँ सारी, और इसको भी हटा देते हैं। यहाँ तक तो रहेगा, हमने तीन ऑब्जेक्ट्स तो बना दिए, वो मैं आपको दिखाता हूँ क्विक से। तो आप देखो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि अभी तो पब्लिक था ये डेटा, मैं कहता हूँ भाई ये हो जाए प्राइवेट, और जो इसके नीचे का डेटा है ना ये सारा, ये रहेगा पब्लिक। अब मेरे सारे वेरिएबल्स प्राइवेट होगा, ये डेटा पब्लिक है। यहाँ होगा क्या कि अभी अगर मैं इस डेटा को यहाँ पे एक्सेस करने की कोशिश करूँगा जैसे पहले कर रहे थे हम, वो इतने आराम से अब नहीं होने वाला। उसके लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ बनाएंगे कुछ गेटर सेटर्स फंक्शन, वो हम पब्लिक में बनाएंगे। किस तरीके से, मैं यहाँ बनाऊँगा, अब मैं एक पहला फंक्शन बनाऊँगा वाइट सेट स्पीड, और उसको मैं कह दूँगा इंटीजर, एक एस के नाम से आर्गूमेंट दूंगा और मैं कहूँगा स्पीड इक्वल्स टू एस। क्या कर रहे हो भाई, स्पीड इक्वल्स टू एस। अब होगा क्या, अच्छा मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि यहाँ से अपने कोड को ना आप ऑर्गेनाइज कर सकते हो कि भाई जो मेरी काम की चीज़ अब यूज़ नहीं होने वाली ना उनको मैं बंद कर दूँ, तो उससे होगा क्या कि अब मेरे कोड थोड़ा सा दिखने में आसान हो जाएगा। अच्छा, वाइट सेट स्पीड मैंने कहा एक इंटीजर लेना एस, जब भी मैं मेन के अंदर सेट स्पीड को, मेरा मेथड है सेट स्पीड, इसको कॉल करूँगा तो जो एस के अंदर मैं वैल्यू दूंगा ना वो वैल्यू स्पीड को सेट कर देना। तो अब मैं इस फ्लोट को, स्पीड के फ्लोट को डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकता, बल्कि मैं एक सेटर मैंने फंक्शन बनाया जो कि मेरी वैल्यू को लेगा और मेरे वेरिएबल को देगा। बीच में हमने एक फंक्शन रख दिया, वो लेकर जाएगा, तरीके से सिस्टम बना दिया। अब एक और फंक्शन बनाएगा क्योंकि उस वैल्यू को कभी कभी देखना भी होगा मेन के अंदर, तो वाइट गेट स्पीड, उसके अंदर हम क्या करेंगे, वाइट नहीं होगा बल्कि फ्लोट होगा, उस स्पीड को क्या करेगा हमारा फंक्शन व्यू करेगा। उसके अंदर हमें आर्गूमेंट की ज़रूरत नहीं है, हम क्या करेंगे रिटर्न कर दो भाई, सिंपल सी बात है, रिटर्न कर दो क्या, हमारी स्पीड। तो स्पीड जो है ना हमारा वेरिएबल, उसको क्या कर दे, ये रिटर्न कर देगा। तो जो मेरा फंक्शन है गेट स्पीड का, ये मुझे अपने जहाँ इस्तेमाल करूँगा वहाँ स्पीड की वैल्यू ला के दे देगा। अब मैं स्पीड की वैल्यू को कहीं भी डायरेक्टली एक्सेस नहीं करूँगा, मैं मेथड के थ्रू एक्सेस करूँगा। उम्मीद अब आप समझ पाए होंगे इनकैप्सुलेशन क्या होती है। आगे आते हैं, मैं आपको यूज़ करके भी दिखाता हूँ। देखो मैं कहूँगा कि ये तो मैंने ऊपर तो कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्टर के अंदर स्पीड डिफाइन करी है, अब मुझे स्पीड चेंज करनी है कहीं पे, तो मैं क्या करूँगा कि हम लिखेंगे सीन, सीन पहले तो एक वेरिएबल लेंगे हम इंटीजर, या फ्लोट लेंगे, बल्कि फ्लोट ही लेंगे, चेंज स्पीड, चेंज स्पीड के नाम से एक मैंने फ्लोट बनाया, cin change speed, change speed के नाम से हम इनपुट लेंगे कि भाई ये स्पीड चेंज करनी है। उसके बाद आप क्या करो कि, अ, सेट स्पीड, सेट स्पीड और सेट स्पीड किसकी करनी है ये भी देखना है। मैं कहता हूँ, अ, B one, B one dot set speed, B M W की स्पीड सेट कर देना पाँच सौ, पाँच सौ कर देना बी वन की स्पीड, ठीक है, और सेमी कॉलन।
यहाँ पे सेमी कॉलन लगेगा, सेमी कॉलन। तो अब क्या होगा, अच्छा सॉरी बी वन नाम नहीं है, बी एम डब्ल्यू नाम है क्लास का, ऑब्जेक्ट का। तो बी एम डब्ल्यू की स्पीड सेट कर दो 500। इतना ऑर्गेनाइज तरीके से हम डेटा देंगे। और फिर मैं यहाँ लिखूँगा सी आउट, अब जब मुझे देखनी है इसकी speed, B M W dot get speed, खुद ही आ रहा है तमाम फंक्शन, देखो आप गेट स्पीड। अच्छा ये तो कर दी मैंने, अच्छा मैंने यहाँ गलती कर दी कि मैं 500 स्पीड में खुद क्यों फिक्स दूँ जब मैंने इनपुट लिया है। तो मैं कहूँगा कि भाई वो स्पीड सेट करना जो कि मैं इनपुट दूंगा, जो मैं इनपुट दूंगा वो स्पीड तुम सेट स्पीड की सेट करना, और वो स्पीड जो है गेट स्पीड का फंक्शन लेकर प्रिंट कर देगा। और अब मैं यहाँ पे इसकी स्पीड देता हूँ लेट सपोज 350, नीचे मैं दे रहा हूँ 350। जब मैं एंटर दबाऊंगा देखो आपके पास आंसर आ गया 350। तो उसने इसकी स्पीड सेट करके 350 की स्पीड वापसी प्रिंट करवा दी। और ये कॉन्सेप्ट था encapsulation का। याद रहे ये सारी चीज़ें मैं सिर्फ समझा रहा हूँ, इसका एक प्रॉपर प्रोजेक्ट भी बना के आपको करवाऊंगा मैं आगे। तो encapsulation भी करवा दी है मैंने आपको, मेथड्स कर ली हैं, कंस्ट्रक्टर्स कर लिए हैं। आगे आपने करनी है पॉलीमॉर्फिज्म, इनहेरिटेंस, और उसके बाद हम इसका एक प्रॉपर पूरा प्रोग्राम बनाएंगे। सो आगे बढ़ते हैं।